Certain 3 digit number has the following characteristic. तीन कैरेक्टरिस्टिक दिया है। First, all 3 digit are different, ठीक है। सेकंड बोला है the number is divisible by 7। एक इक्वेशन में बताता हूँ, सपोज 3 डिजिट नंबर ए बी सी है और अगर ये 7 से डिविजिबल है तो एक फॉर्मूला होता है कि ए बी जो पहला 2 डिजिट है वो और तीसरा जो लास्ट डिजिट है, पहला 2 नहीं, मतलब अगर 4 डिजिट का है तो लास्ट वाला डिजिट को डबल कर देना है, मतलब सी को डबल कर देना है, टू सी कर देना है, टू इंटू सी, और उसके बाद जितना डिजिट बचा है उसको वैसे ही रहने देना है। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देना है। सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो भी वैल्यू आता है ये या तो 0 होगा या 7 से डिविजिबल होगा। अगर ये जब 0 हो और 7 से डिविजिबल हो तभी ए बी सी 7 से डिविजिबल होता है। ये 7 से डिविजिबिलिटी का रूल है। तो ठीक है, तो हम लोग मानेंगे ए बी सी नंबर मान लेंगे कि ये 7 से डिविजिबल है सेकंड फार्मूला के हिसाब से। तो हमारा इसके हिसाब से ये इक्वेशन के हिसाब से क्या होना चाहिए, A B minus two C divisible by 7, मतलब ये या तो 0 होना चाहिए या, या डायरेक्टली हम लोग सेवन एन लिख लेते हैं, एन का वैल्यू 0 से कुछ भी हो सकता है। एंड थर्ड देखिए क्या लिखा हुआ है, the number on reversing the digit is also divisible by 7, मतलब इसको रिवर्स कर दे रहे सी बी ए, ये भी 7 से डिविजिबल है, तो सेम फॉर्मूला इसके लिए भी लिख देते हैं C B minus two A, ये भी 7 के मल्टीपल में होना चाहिए। तो अब पता चल गया, दो चीज़ हमें पता चल गया यहाँ से कि ये 7 से डिविजिबल है और ये भी 7 से डिविजिबल है, ठीक है। तो एक चीज़ ये पता है कि अगर इन दोनों को हम लोग आपस में सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो सब्ट्रैक्शन वाला वैल्यू जो आएगा वो भी 7 से डिविजिबल होगा। तो इन दोनों को पहले सब्ट्रैक्ट करते हैं, A B minus two C minus C B minus two A, ठीक है। और ए बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ten A plus B minus two C, यहाँ सी बी को क्या लिख सकते हैं, ten C plus B minus two A, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते जा रहे हैं हम, ये हमारा ten A plus B minus two C minus ten C minus B plus two A, ठीक है। और यहाँ बी भी देख रहे हैं आप कट जा रहा है, देखिए यहाँ ए है ए है, मतलब ट्वेल्व ए आ रहा है और यहाँ C C minus twelve C आ रहा है। तो इसका मतलब क्या आ रहा है equation effectively, twelve A minus C. तो ये हम, ये 7 से डिविजिबल होना चाहिए, ये 7 से डिविजिबल होना चाहिए ऐसा बोला गया है, ठीक है। अब हम लोग पॉसिबल कॉम्बिनेशन निकालेंगे और हमें पता है ए और सी सिंगल डिजिट नंबर है, तो अब 7 से डिविजिबिलिटी के लिए हमें क्या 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 वैल्यू हो सकता है। सो 12 का पहले मल्टीपल देखेंगे जो जो 7 से डिविजिबल है। 12 इंटू वन करेंगे, 12 नहीं है, 12 दूनी 24, 24 भी नहीं है, 12 तिया 36, 36 भी नहीं है, 12 चौके 48, 48 भी नहीं है, 12 इंटू फाइव बारह पाँच साठ, साठ भी नहीं है, बारह छिक बहत्तर, बहत्तर भी नहीं है, बारह सत्ते चौरासी, मतलब 12 इंटू सेवन एटी फोर, ये 7 से डिविजिबल है 84। इसका मतलब है ये 7 एक पॉसिबल वैल्यू है। 8 भी करेंगे, बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे भी 7 से डिविजिबल नहीं है, और बारह नवा एक सौ आठ वो भी डिविजिबल नहीं है, और 10 तो जाएंगे नहीं क्योंकि हमारा 2 डिजिट का ही नंबर है, सिंगल डिजिट को माइनस करेंगे तो कभी 10 आएगा ही नहीं, ठीक है। तो इसका मतलब है ए माइनस सी का हमारा वैल्यू क्या हो गया, केवल ए माइनस सी का वैल्यू 7 पॉसिबल है। तो अब देखते हैं कौन कौन सा वैल्यू ए माइनस सी में लेंगे जो 7 होगा।
तो हम लोग सात के लिए नाइन कॉमा टू ले सकते हैं, एट कॉमा वन ले सकते हैं, और तो कोई वैल्यू नहीं है। और अगर सेवन लेंगे सेवन कॉमा जीरो ले सकते हैं, लेकिन जीरो हम ले नहीं सकते बिकॉज टू डिजिट नंबर है और टू डिजिट नंबर को रिवर्स करेंगे तो जीरो पहले आ जाएगा तो वो वन डिजिट बन जाएगा। तो हमारे पास केवल दो कॉम्बिनेशन ऐसा आ रहा है ए और सी का, ठीक है। अब ए और सी का हमारा दो कॉम्बिनेशन पता चल गया और हमें निकालना क्या है कि कितना ऐसा तीन डिजिट का नंबर है। तो हमारा नंबर का फॉर्मेट क्या था, ए बी सी, ठीक है, और हमारा ए सी का वैल्यू क्या आ रहा है, नाइन और टू। तो आप देखिए दो चीज़ हो सकता है, एक तो हमारा नाइन बी टू के फॉर्मेट में हो सकता है, एक एट बी टू के फॉर्मेट में नंबर हो सकता है, साथ में एक टू बी नाइन इसके जस्ट अपोजिट और साथ में इसके जस्ट अपोजिट टू बी एट, ये चारों नंबर पॉसिबल है। और बी का वैल्यू कुछ भी आप ले सकते हैं, बी का वैल्यू हमें बताया नहीं गया, हमें बस टोटल नंबर खोजना है, हाउ मच सच डिजिट। तो बी हमें अभी जानने का कोई मतलब ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप निकाल सकते हैं लेकिन बी अभी जानना हमें नहीं है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ से चार नंबर पॉसिबल है, क्योंकि नाइन समथिंग समथिंग ये नौ सौ का रेंज में है और ये दो सौ का रेंज में है, ये दोनों वन वन काउंट होगा, मतलब अलग अलग काउंट होगा। तो टोटल पॉसिबल कितना वैल्यू हमारा आ गया, चार। सो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी फोर। तो ये ध्यान रखिएगा, बस ये इक्वेशन ध्यान रखिएगा, ये वाला पार्ट कि एबीसी होने से तो लास्ट वाले यूनिट डिजिट को डबल कर देते हैं और बाकी जितना नंबर है उससे माइनस कर देते हैं। माइनस करने के बाद जो वैल्यू आता है वो सेवन से डिविजिबल होना चाहिए। बस यही प्रोसेस यूज़ करके मैंने ये क्वेश्चन सॉल्व किया है, ठीक है। ये आपको ये थ्योरम बोलो या फॉर्मूला बोलो, ये आपको माइंड में रहना चाहिए, वरना आप क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन आप फिर सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है।